हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने ही यूट्यूब चैनल naina boutique में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको सिखाने वाले हैं कि Pant Ka Belt किस प्रकार कटिंग करें, किसी भी साइज़ का बेल्ट हम कैसे कटिंग करें। तो दोस्तों यहाँ पर हम जो belt cutting करने वाले हैं, हमने यहाँ लिया है belt roll, CLS company का ये बेल्ट रोल है, बहुत अच्छा है। आप चाहें तो इसी कंपनी का या बॉम्बे का ले सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमने बेल्ट लिया है। बेल्ट, अब बेल्ट जो हम कटिंग करेंगे वो करेंगे तीस कमर का, मान लो आप, जैसे हमारी तीस कमर है तो हम सबसे पहले यहाँ पर हुक का संता कटिंग, हुक के संते का निशान लगाएंगे, ठीक है। तो वो हमें लगाना है साढ़े चार इंच का। उसके बाद में हम यहाँ पर लगा लेंगे एक निशान पूरा। अब हमारा साढ़े चार ही हो गया। अब हमें लेना है ये हुक का संता है जिसमें हमारे हुक टाँके जाते हैं, ठीक है, जिसको हम हुक ठोकते हैं, ये वो वाला हिस्सा है। अब हमारे जिसमें हुक ये ऐसे पलटा जाता है, इसमें हुक लगते हैं और ये नीचे वाला संता है। तो दोस्तों इसका जो हम लंबाई रखेंगे वो रखेंगे पौने तीन इंच। इस पर भी हम निशान लगा लेते हैं। उसके बाद में हमारी यहाँ पर जैसे मानो कमर है तीस इंच, जो भी आपका साइज़ हो उसी हिसाब से आपको ये तो आपको एक से ही काटना है, चाहे किसी भी साइज़ की पैंट हो, ठीक है, फुल पैंट कितनी भी कमर हो, चाहे चालीस हो, चाहे तीस हो, चाहे छत्तीस हो, कोई भी साइज़ हो, तो आपको ये कट यहाँ निशान लगाना है साढ़े चार, यहाँ लगाना है पौने तीन, ठीक है। उसके बाद में आपको जैसे हमारी कमर है यहाँ तीस इंच, तो आप यहाँ से इंची टेप रखेंगे इस वाले निशान से, और आप यहाँ पर तीस का हाफ कर लेंगे। तो दोस्तों तीस का हाफ होता है पंद्रह इंच, तो हम यहाँ पंद्रह इंच पे भी निशान लगा लेंगे इस तरीके से। उसके बाद में हम यहाँ पर एक निशान लगाएंगे जो हमारी सीट के लिए छोड़ते हैं, जो हम सीट जुड़ाई करते हैं पीछे वाली, उसमें हम यहाँ निशान लगाएंगे ढाई इंच का, और यहाँ पर भी हम पूरा निशान लगा लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ से हम कटिंग कर लेंगे। अब हम आपको एक बार और समझा देते हैं, आपका कोई भी साइज़ हो पैंट का, हमने आपको बता दिया कितनी भी आपकी कमर हो, आपको यहाँ रखना है साढ़े चार, ये वाला निशान लगाना है पौने तीन, यहाँ से फिर निशान लगाना है कमर का आपका जो भी साइज़ हो उसका हाफ। जैसे हमने यहाँ पर तीस कमर है तो हमने यहाँ रखा है पंद्रह इंच, और पंद्रह के बाद आपका कोई भी साइज़ हो, जो भी आप आ, कमर का साइज़ लेना चाहते हैं, उसके बाद में आपको यहाँ ढाई इंच रखना है। क्यों, अगर हम पैंट में ढाई इंच कटिंग करेंगे तो आपको यहाँ पर भी ढाई इंच छोड़ना होगा। अगर आप पैंट में यहाँ पर दो इंच का मार्जिन छोड़ते हैं बैग में, तो आप यहाँ इसको दो इंच कटिंग करेंगे, ठीक है। मैं ढाई इंच छोड़ता हूँ तो मैंने यहाँ ढाई इंच सीट की जुड़ाई के लिए जो मार्जिन छोड़ा था वो यहाँ मैंने ढाई इंच लगा रखा है। अब हम ऐसे बेल्ट उठा लेंगे ये वाला, और अपने इस वाले निशान से जो साढ़े चार का लगाया है अपने यहाँ से नापेंगे इस तरीके से और अपने इस बेल्ट के बराबर कटिंग कर लेंगे। अब हमें क्या करना होगा, इस तरीके से हम डबल करेंगे। जो हमारे चिपकाने वाला हिस्सा है वो ये है, ठीक है, और ये है। इन चिपकाने वाले हिस्सों को दोनों को हम इस तरीके से अंदर मिला लेंगे, बाहर चिपकाने वाला नहीं है और इस साइड भी चिपकाने वाला नहीं है। हमने दोनों चिपकाने वाले हिस्से इसके अंदर ले रखे हैं। और हम यहाँ पर एक निशान लगा देंगे जो सीट का है, ढाई इंच वाला कुटका लगा देंगे हल्का सा। उसके बाद में हमें यहाँ पर जो पीछे हम लुप्पियाँ लगाते हैं पैंट में, वो लगाना है उसका कुटका, जहाँ पर हमारी लुप्पी लगेगी डेढ़ इंच, ठीक है। तो हम यहाँ डेढ़ इंच पे भी यहाँ एक कट लगा देते हैं जहाँ हमारी लुप्पी लगेगी। उसके बाद में यहाँ पर हमने जो ढाई इंच वाला निशान है, जो पौने तीन, सॉरी, जो पौने तीन वाला निशान है, वहाँ पर हम इस तरीके से एक कट लगा देंगे। एक जो हमने यहाँ साढ़े चार लगाया था, यहाँ पर भी एक कट लगा लेंगे, ठीक है। उसके बाद में हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे। ये वाला हिस्सा हम, हमें नहीं नापना है, यहाँ से ये वाला नापना है। इस तरीके से फोल्ड करेंगे और जो हमारा ये वाला कट है इससे हम डेढ़ इंच पीछे जाके एक निशान और लगा देंगे जहाँ हमारी लुप्पी लगेगी। उसके बाद में अगर आपकी कमर तीस है या इकतीस है तो आप इसमें इस तरीके से मिला लेंगे और यहाँ कट लगा देंगे। यहाँ पर भी हमारी तीन लुप्पियों का निशान लग गए। अगर आपकी कमर चालीस है तो आपको जो यहाँ वाला कट है पौने तीन वाला यहाँ से, और जो आपका यह कमर वाला कट है, इसके बीच बीच में आपको चार लुप्पी लगाना होंगी, ठीक है। तो आपको इसके बराबर के चार भाग करना होगा, वहीं यहाँ लुप्पियों का निशान इसी तरीके से आपको लगा लेना है। उसके बाद में यहाँ पर हमारा जिसमें हुक ठुकते हैं, इसमें इस तरीके से हम यहाँ पर इसको तिकोना कट कर लेंगे और ये इस तरीके से फोल्ड हो जाएगा, जहाँ पर हमारा एक हुक का यहाँ पर निशान लगेगा और दूसरा यहाँ पर जो हमारा ये निशान है, ये वाला कट है, एक हुक हम यहाँ पर लगाएंगे, ये जो हमने कुटका लगाया ये वाला, ठीक है। तो दोस्तों हमारे यहाँ पर, तो दोस्तों हमने यहाँ पर अपना belt cutting कर लिया है दोस्तों इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पर हमारी लुप्पियों के साइज़ बराबर मिल चुके हैं, ठीक है। तो दोस्तों आपको हमारा यहाँ पर belt cutting करने का तरीका कैसा लगा, अगर आपको कुछ भी समझ में आया हो तो प्लीज़ हमें कमेंट्स करके बताएं। अगर आपका कोई सवाल है तो भी हमें कमेंट्स करें। और दोस्तों हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching.